इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। दिल से संबंधित सीने में दर्द एंजाइनक को रोकने के लिए इसमो बीस टेबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। आपको इस दवा को वैसे ही लेना चाहिए जैसा कि यह निर्धारित किया गया है और इसे लेते रहें भले ही आप ठीक महसूस करें। साथ इस दवा के प्रती सहनशीरता विक्सित कर सकते हैं जिसका अर्थ है कि वही खुराक कम प्रभावी हो जाती है। ऐसा होने से रोकने के लिए आपको वास्तव में विशिष्ट खुराक कारिक्रम का पालन करना होगा। सबसे आम साइड इफेक्ट्स में सिर्दर्द, चक्कर आना, आपकी हिर्दय गती में बदलाव और निस्तबधता, गर्मी, लालिमा या एक तनावपून भावना शामिल हैं। यदि ये लक्षन आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं होते हैं, तो आपका डॉक्टर उन्हें रोकने या कम करने के तरीके सुझा सकता है। दर्द निवारक लेने, बहुत सारे तरल पदार्थ पीने और शराब से परहेज करने से कुछ को कम किया जा सकता है। इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको निम्न रक्ट चाप, आँख में बड़ा हुआ दबाव, ग्लुकोमा, गुर्दे की बीमारी या दिल की विफलता है। अपने चिकित्सक को यह भी बताएं कि क्या आप कोई अन्य दवा ले रही हैं, क्योंकि कुछ इस दवा को प्रभावित कर सकती हैं या इससे प्रभावित हो सकती हैं और कुछ इसके साथ लेना खतरनाक हो सकता है। इस दवा से आपको इरेक्टाइल डिसफंक्शन की कोई दवा नहीं लेनी चाहिए। यदि आप गरभवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो अपने डॉक्टर से पूछे कि क्या यह दवा उप्यूक्त है। इस दवा से उप्चार के दौरान आपका डॉक्टर नियमित रूप से आपके रक्चाप और हृदय गती की निगरानी कर सकता है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।